Hello dear friends, I am Dinesh Kumar Singh. Welcome to my channel Grammar Point. We are going to discuss about non-finite words in detail or double parts of speech. Non-finite words को double parts of speech करते हैं. इस lecture में हम मुख्य रूट से इंप्निटिव, जिरेंड और पॉर्सिपिल की चल्चा करेंगे. तो इसको double parts of speech क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका double role होता है. यह noun का भी काम करता है, वर्व का भी काम करता है, noun का भी काम करता है, adjective का भी काम करता है. तो यह double parts of speech इसनातिश को कहा जाता है, और यह जो है, अपने subject के number or person से स्वतन्त होता है. यह जो है अपने subject के number or person से स्वतन्त होता है. इस lecture में हम आपको इजी से इजी तरीके से इंफनिटिव पार्ट से पिल और जीरेंड को डिफाइन करेंगे कि आप छुटकी में इसको पहचान जाएंगे और समझ जाएंगे तो अब हम चलते हैं अपने lecture की तरफ फर्स्ट आप आप हम देखते हैं इंफनिटिव दूसरा आपका जीरेंड और तीसरा आपका पर्चिक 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 कि इंफनिटिव दूसरा पर्चिक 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 क्या है यह वर्वं मुझ हवाट फंत से पहले त्यू जोड़ा जाता है यह बिज तो या विदाउट करकें इन्पिनिटिव बनाते जोंत कि या है रभल नाउन क्या है वर्बल नाउन डर्मरी फारघृ या जोड़ा जाता है और फार्ट्सिपम में भी वर्मरी फार्म में इंडी बंद जता हैं यह वर्बल नाउन है जब की पार्षिल जो है जो पो क् nhân को कि करता है जी जुआ वर्बलना फैले पार्षिपल इजब इस वह वर्बल एड़ेक्टिब है पार्षिपल फिर फार्षिल ऑग हम चलते इंफिनियर पर कार्पोरार, फिर्द सिर्दिंगा, कि अप्रिध जाफॉरा, इंगे बिलाफ कि अप्रिध, इंगे अप्रिध, धुडब खिर्द एंगे लिए, विए रिए वक्ष कि अप्रिध, जापुर खिर्दिंगे प्रिणिट्ट लेवड्या कृणी ओंदे लाहता हों। और इस्ते दिव बड़ और दिकुप उस्ते और दिव और दिव अधिछ और दो और चेट और उनलेतर अगए by number and person of the subject is called infinitive is called infinitive the form of verb is a kriya that denotes an action a kriya action and is not limited by number and subject of the person or subject number and person how it may not come it may not come in infinite the other the other the other the other the other the form of verb the form of one that is used with फस एक इस ओर मैंनों सिय औरभ जार टो कि इस ब बाउप टो सत्वाल है इस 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 मैंने तूरम इस is called an infinitive is called an infinitive infinitive का मतलब होता है infinitive means 2 plus B1 are without 2 plus B1 तो infinitive का हाथ होता है 2 plus B1 अब हम समझते हैं यह फार्म आपवर क्रिया का ऐसा रूट बैश डिनोर्ट साइन एक्षन जो जिससे किसी भी क्रिया कलाप का या किसी स्टेट का जो है बोड होता है and is not limited by the number and person of the subject और यह करता कि number and person से सीमित नहीं होता है अर्थाथ करता कि number and person का इस पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ता है is called an infinitive उसे infinitive कहते हैं साट फाम में हम कहें यह फाम आप वर्ड यह फाम यह फाम यह को आदे हैं यह फाम आप वर्ड क्रिया का रूप that is used जिसका प्रियोग करते हैं with to or without to किसके साथ with to या without to के साथ क्रिया का ऐसा रूप जिसका प्रियोग टू के साथ किया जाता है या बिना टू के किया जाता है इसी को हम इंफिनिटिव कहते हैं हिंदी में इसका आठ ना नीने होता है जैसे तुवा किजिए बुजिक सर्शाइब तुवा किजिए गुड़ एक्साइब तुवा किजिए गुड़ एक्साइब तुवा किजिए गुड़ एक्साइब तहलना एक अच्छा भ्यायाम है अब ये तुवा क्या है आपका इंफिनिटिव है दूसरा तुनिट विदावट वाटर दूसरा इंपस्बूल तुवा किजिए ग्सब्सबूल तुलिव बड़ रखर इंपस्बूल अगला, I want to go now, I want to go now, अब मैं जाना चाहता हूं, I want to go now, अगला, I am about to read, I am about to read, मैं अब पढ़ने वाला हूं, अगला, I am about to read, मैं क्या करने वाला हूं, पढ़ने वाला हूं, अगला, अगला it is useful, it is useful to swim in the का अलीवा ही निल्स नाट गो ही निल्स नाट गो उसे जाने की और सकता नहीं है अलाः लट इंवर लट इंवर लट इंवर अलाः वी नाट बेट तो अब आप हम देव रहे हैं कि तुवाक ये बुदिक सरसाई कहलना एक अच्छा ब्यायाम है, इसमें तुवाक है, तु लिफ बिदाउट वाटर इजिन पाथ दिल, बिना जीव पानी के जीवन संभव नहीं है, तु लिफ बिदाउट वाटर पानी के बिना जीना, इजिम पाथ दिल क्या संभव है, अब मैं जाना चाहता हूं, I am about to read, मैं पढ़ना चाहता हूं, नहीं, I am about to read, मैं पढ़ने वाला हूं, I am about to read, मैं पढ़ने वाला हूं, It is useful to stream in the river, नदी में तरना उप्योगी है, और he needs not go, उसे जाने की जरू, he needs not go, उसे जाने की और सक्टा नहीं है, He needs not go, वह नहीं जाना चाहता मतलब, उसे जाने की जरूदत नहीं है, या let him work, उसे काम करने दो, you need not go, तुम्हें इंतिजार करने की और सक्टा नहीं है, तो यह सब आपका जो है, क्या है, infinitive, क्या है, infinitive, अब इसमें आप देख रहे हैं, क्या है, क्या है, यहां यह आपका, bit infinitive, क्या है, bit 2 प्लस बीवन, इसमें, इन चारों आपकों में, पाचों आपकों में, क्या है, bit 2 प्लस बीवन, क्या है, यहां हम लिख देते हैं, यहां से, यहां तक, आपका क्या है, यह infinitive है, 2, bit 2 प्लस बीवन, इसमें, इन पाचों इस जांपर में हम देख रहे हैं, क्या है, bit 2 प्लस बीवन, D1, 2 के साथ जुड़ा हुआ है, और 6, 7, 8 जो इक्जांपर है, इसमें क्या है, without 2, without 2, प्लस बीवन, इसलिकों हम बेर इंफ्निटिव कहां हैं, बेर इंफ्निटिवन, इसे को हम क्या कहते हैं, बेर इंफ्निटिव, इसको बेर इंफ्निटिव कहां जाता है, अब हम चलते हैं, जी रेंड की तरफ, दूसरा जो डबल पार्ट सा आपिस्पीज का पार्ट है, हमारा जी रेंड, जी रेंड की जहां तरफ बात आवे, वो क्या है, बी वन प्लस आई एंगी है, और इटील ये वर्बल नाउन, क्या है ये वर्बल नाउन, वर्ब है और नाउन भी है, ये पार्टियली वर्ब भी है और नाउन भी है, तो इसको वर्बल नाउन कहा गया, इत इस पार्टियली वर्ब ये वर्ब ये नाउन, ये आंशिक वुप से वर्ब भी है और नाउन भी है, इत इस नाईदर ये वर्ब नार ये तो इत इस नाईदर ये कंप्लीट वर्ब नार ये कंप्लीट नाउन, ना तो ये पूरे रूप से क्रिया ही है और ना पूरे रूप से संग्या ही है तो इसको वर्बर नाउन पार्शेली मतलबान सी रूप से इसको वर्ब या नाउन दोनों कहते हैं अब हम इसको डिफाइन कर लेते हैं जी रेंड को यह वर्ड दैट इन लाइक यह वर्ब but performs the work of the work of noun a word that is like a word but performs the work of noun आप नाउन इस काल्ड जीरें यह वर्डाइट इस लाइक ए वर्ब बट पर फार्म दीवाकाफ नाउन इस काल्ड जीरें अथ्वां आद करके हम कहते हैं यह फार्म आप वर्ब यह पौम आप वर्ब बाईट यह पौम कहाद रह करें यह फार्मा वर्ब बाईट यह पार्मा वज चाल्ड बाईट A ब beliefs अब बित वुजए लुज, और निफ आयने फिरले, व्यर yarn in ऐ खरा méma में सेले। लुछ अगि हैं। लूछि सकतख बित सकतब आयनेOW अधिसे जुफर हन पांद के ईयने हिब तरी तुरल Iron कि मॉडिफाइड यह नाउन इसका हुआ है यह वर्ड ऐसा सब्ध डाइट लाइक वर्ब जो किसके रूप में होता है क्रिया के रूप में होता है लेकिन कार्ण किसका करता है संज्या का करता है इस कार्ण जीरेंड उसे हम जीरेंड कहते हैं यह वर्ड दैट इस लाइक वर्ड क्रिया के रूप में होता है जो प्रिया के रूप में होता है इस लाइक वर्ड लेकिन कार्ण करता है इसका जीरेंड उसे जीरेंड करते हैं यह वर्ड दैट इस यूजड बिद वर्ब्स आई एंगी फाहम जो क्रिया के आई एंगी रूप के साथ होता है और नाउन को मोडिफाई करता है नाउन को क्वालिफाई करता है इसको क्या कहते हैं जीरेंड कहते हैं क्या कहते हैं जीरेंड एक्जाम पर हम लेते हैं और इसी नाथे एटीज ये वर्बल नाउन इसको हम क्या कहते हैं वर्बल नाउन कहते हैं जीरेंड को क्या कहा जाता है वर्बल नाउन कहा जाता है जीरेंड इस वर्बल नाउन ये क्या है वर्बल नाउन अब हम चलते हैं एक्जामपल पर पहला कि वाकिंग इजिए गुड़िक सवसाइड टहलना एक अच्छा व्यायाम हां वाकिंग क्या है जीरेंड है टहलना इसमें भी नानी ने आएगा वाकिंग इजिए गुड़िक सवसाइड दूसरा ला एक सिंगी है इल ए्च सिंग Berg ही जब गलाव कि अंड़ और पान्ड़िव आफंड़ सर दंसिंघ आवंड़ सर दंसिंग dancing, मैं किसका सोकीन हूँ, नाचने का सोकीन हूँ, dancing यहाँ क्या है आपका, जीदेंड, I am fond of dancing, अगला, swimming is good for health, is good for health, swimming is good for health, तर नाचने स्वास्त के लिए, लाफ जायत है, swimming is good for health, swimming is good for health, तर नाचने स्वास्त के लिए क्या है, मतलब अच्छा है, अगला है, reading is his hobby, reading is his hobby, पढ़ना उसके साउक है, reading is his hobby, पढ़ना उसके साउक है, hunting wild animal is illegal, hunting wild animals is illegal, hunting wild animals is illegal, hunting wild animals is illegal, जंगली जानवरों का शिकाल करना, क्या है, अबायद है, अगयर कानूनी है, तो इसने आप देख रहे हैं, walking है, singing है, swimming है, dancing है, reading है, hunting है, यह सब आपके, g-rend है, और g-rend जो है, B1 प्लास, वाल की फर्स पामे, IMD, है, को की और सकतापनऊ आयाकती है, और सकतापनाय एर बना एंगा, तो आइ, है, और सकतापनान एर दो, एंग, आपके भी खंग, यह आपका जीरेंड हो गया तो इसमें भी ना नीने आता है और जीरेंड और इंफ्निटिव में यही फर्क है कि इंफ्निटिव वर्ब टू के साथ जुड़ा होता है जबकि जीरेंड में आई एंजी फार्म वर्ब के साथ आई एंजी फार्म का प्रियोग जरूर होता है अब हम चलते हैं पार्ट सिपल पार्ट सिपल क्या है यह भी बी वन प्लस आई एंजी है कि इति ये वर्बल अइड्यक्टिव यह वर्बल अइड्यक्टिव है जब भी पार्शिपिल की बहुत आएगी तो यह क्या होगा वर्बल एड्जेक्टिब होगा अब हम पार्शिपिल को डिफाइड कर लेते हैं इसकी डिपनीशन यह वह दैपिल लाइग यह वर्ब भट पर्फॉम् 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 यह प्रफॉम् यह व्युक्तिब पर्फॉम् पर्फॉम् पार्शिपल, ये वर्ड ये लाइक ये वर्ड, ऐसा सब्ड जो क्रिया के रूप में होता है, वर्ड के रूप में होता है, और कारी किसका करता है, विसेशर का काम करता है, इसना ते इसको जो है, पार्ट सिपिर कहा गया, अब डबूल पार्ट साफ स्पीच इसका नाम चोर दिया गया, आपने बताया था, कि जैसे जिरेंड था, तो जिरेंड वर्ड और नाउन के रूप में कारी करता है, इंत्मीटिब भी वर्ड और नाउन के रूप में कारी करता है, लेकिन पार्ट सिपिल जो है, ये वर्ड औ करते हैं, इसी नाथ इसको double parts of strings कहा रहता है, अब हम दूसरी definition देख लेते हैं, जूसरी में इसंदा हैं, एक छूसरी एक आओनालैं, को ऑ्लाे प्लावी नाओ, एक आओनान चैना हैं, थैनान,riosर्ण ऑनुड़ता हैं, you can to call अर प्रोनाओन अगल्ण आदिट इसको पर्शिप्टाइब तन धिए्या कि बार्श सकते हुआ जब और जो खुट पर्शिप्रम्स इसका और पास्टे यह वर्ड डाइट लाइट यह वर्ब जो वर्ब के रूप में होता है बट पर फार्म दिवर का बहना जेक्टिब अजेक्टिब का कारी करता है उसे हम पार्ट सिपिल कहते हैं इसका बिवर्ब नाँ यह हम देख लेते हैं इस नाइदर कम्प्लीट कम्प्लीट वर्ब नार अजेख लेख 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 वर्ण पर्क्री आयंड अध्यक्तिव इतिन नाईडर कॉंपलीट वर्ण नाथ यह पूरा वर्ण ही होता रहे ना और कम्प्लीट एड्यक्टिव और ना पूरा विसेशर ही होता है बार्ट परंतु इस पार्शेली वर्ब ये आंसी ग्रूप में वर्ब होता है और पार्शेली एन एड्यक्टिव और आंसी ग्रूप से एड्यक्टिव भी होता है अर्ठाथ ये वर्ब और अग्यक्टिव दोनों होता है अब इज्यामपन हम लेते हैं I saw him singing I saw him singing मैंने उसे गाते हुए देखा मैंने उसे कैसे देखा गाते हुए देखा I saw him singing अब singing क्या है यह आपका पार्ट से पिल है दूसरा Seeing a lion I climbed up a tree अब यह किसको क्वालिफाई कर रहा है लायन को Seeing a lion किसको देख कर से दो देख कर यहां यह को क्वालिफाई कर रहा है प्रोनावन को क्वालिफाई कर रहा है यहां यह seeing a lion किसको देख कर से दो देख कर I climbed up a tree my paper चड़ गया तो यहां जो है seeing क्या है यह आपका पार्ट सिपिल है यह पार्ट सिपिल है यहां आपका singing पार्ट सिपिल है अगला दा वूंदेट सूर्जर्स पार्ट सिपिल है यह आपका मुंदेट क्या है पार्ट सिपिल है इसमे यह पिजें पार्ट सिपिल है यह पार्ट सिपिल है यह पार्ट सिपिल है H-O-S, P-I-T-A-L, the wounded soldiers were sent to hospital, मतला, धायर साइन को कहां भेजा गया, हास्पितल भेजा गया, अगला, my father is a retired teacher, ये भी आपका past participle है, my father is a retired teacher, अव्ला, ये बॉर्ण चायल, ये बॉर्ण चायल, ये बॉर्ण चायल, ग्रिश, ग्रिश, ग्रिशस बापकाया, जडा हुआ बच्चा, आपसे गडता है, यह तीनों आपका पास्ट पार्शिपिल है वैसे इसकी चर्चा हम अगले में भी करेंगे वैसे आप जान देजिए यहां पास्ट पार्शिपिल है इन देव दोनों में आपका क्या है प्रिजेंट पार्शिपिल अगला एक्यां पर अगला एंपल, आई सा ए गर्ल, आई सा ए गर्ल, कारीम ए लांटर, आई सा एगर करेंगे लांटर, मैंने एक लड़की को लालतें दे जाते हुए देखा, अगला एंपल, आई सा हिम स्टीलिंग, आई सा हिम स्टीलिंग, मैंने उसे चोरी करते हुए देखा, ये सब आपके क्या हैं, प्रिजेन पार्ट से पिल हैं, अगला, है विज देखा, ये उसे एवाड से पूसे पड़क, है विजे र वाड के ली चोर्पके, राम बेंट टू प्ले है बिन फिनिज इडवर्ट अपना काम समाथ करने के बाद राम बेंट टू प्ले राम कहां गया खेलने गया अगका अगलाः घीज टने लेटर र रे गिल्ट काम है बेंट रेड़र्ट लेटर रेंट काम राम बेंट इड़र बेंट रेड़र्ट रही जिर्टा रेड़्ес बूना K bless h twenty स्रीटा उसे पोस्टकरने गई है इन रिटन लेटर स्रीटा बेरें बें तुपोस्ट अब ये आपका अगला है विन बीन पुनिश्ड बाइ दीटर teacher teacher राम राम लेफ्टत दाइश्पूल यह आपका पट्थैश्पूल यह भाट फॉर शोंण तो इस दिश्वाहीं से हमने जो है इसमें के वल डिफनीशन के बारे में एक जाब्पर के बारे में कैसे आप इसको इन्फिनीटिव पार्शिपिल और जीरेंट को कैसे पहचानते हैं। उडारण के माधिन से अपको फी तरीके से समझाने का प्रयास किया गया। और हमें उम्मीद है आपको वीडियो प्रसंद आई होगी, वीडियो लाज्ट तक जरूर देखिएगा, थैंक्स